नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल SateekKhabar के weekly defence update series में, जहां हम आपके लिए लेके आते हैं पूरे हफ्ते के इंपॉर्टेंट defence updates. तो चलिए देख लेते हैं इस हफ्ते के कुछ खास हेडलाइंस। D R D O ने इंडियन नेवी के लिए V L S R SAM के प्रोटोटाइप के ऊपर शुरू किया काम। इंडियन एयरफोर्स के लिए आई बड़ी खबर, RUDRAM Missil को दो हज़ार बाईस से पहले किया जा सकता है इंडक्ट। इंडियन आर्मी ने अपने जवानों के लिए लॉन्च किया देसी messageing app, व्हाट्सएप को करेगा रिप्लेस। अमेरिका ने इंडियन नेवी के लिए फिर से ऑफर किया अपना F A eighteen super Hornet fighter jet. N S A Ajit Doval ने पाकिस्तान को लगाया था फोन, क्या बोले I S I chief को? खबरों को विस्तार में जानने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हम अपने चैनल पे भारत के डिफेंस और स्ट्रेटेजिक अफेयर्स से जुड़ी वीडियोस को रेगुलर बेसिस पर बनाते रहते हैं। अगर आप भी इन सब्जेक्ट्स में रुचि रखते हैं तो हमारे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए खबरों को विस्तार में जान लेते हैं। D R D O की तरफ से आई एक रीसेंट अपडेट के अनुसार D R D O Astra beyond visual range air to air missile के प्लेटफॉर्म को बेस करके V L S R SAM या vertical launch short range surface to air missile के प्रोटोटाइप पे काम करना शुरू कर चुका है। V L S R SAM एक next generation ship based all weather air defence system होगा, जो कि इंडियन शिप्स को चालीस किलोमीटर की दूरी से आ रही किसी भी खतरे को हवा में ही बर्बाद कर सकती है। V L S R SAM को इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी के लिए भी डेवलप किया जाएगा। इंडियन एयरफोर्स के लिए high mobility truck mounted canister based system develop किया जा रहा है। वहीं इंडियन नेवी के लिए कैनिस्टर बेस्ड सिस्टम होगा, जिसे इंडियन नेवी आने वाले दिनों में अपने फ्रंटलाइन वॉरशिप में लगी इजराइल की Barak one point defence interceptor को रिप्लेस करेगी। इंडियन नेवी ने दो हज़ार उन्नीस में ही एक आर एफ पी या रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल को इजरायली बाराक वन मिसाइल को रिप्लेस करने के लिए जारी किया था, जिसे वो अपने सारे कमोर्ता क्लास कॉर्वेट में इस्तेमाल करता है। पर इस आर एफ पी के अंतर्गत किसी भी फॉरेन मिसाइल को सेलेक्ट नहीं किया गया है। और आज हमारे सारे कमोर्ता क्लास के कॉर्वेट्स, जिसमें पिछले हफ्ते इंडियन नेवी को ज्वाइन की गई कवरती भी है, इनमें से किसी में भी अभी तक पॉइंट डिफेंस सिस्टम मिसाइल नहीं लगा हुआ है और ये हमारे सारे एंटी सबमरीन वॉरशिप्स में एक बहुत ही बड़ी कमी है। हिंदुस्तान टाइम्स में आई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत की पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम को इंडियन एयरफोर्स में दो हज़ार बाईस तक इंडक्ट कर लिया जाएगा, जिससे इंडियन एयरफोर्स की दुश्मन देश के रडार्स और सर्वेलेंस सिस्टम को बर्बाद करने की कैपेबिलिटीज और भी बढ़ जाएंगी।
पूरी तरह स्वदेशी तौर पर बनी इस मिसाइल को D R D O द्वारा इंडियन एयरफोर्स के लिए विकसित किया गया है, जिसे पहली बार नौ अक्टूबर को सुखोई थर्टी एम के आई से टेस्ट किया गया था। D R D O द्वारा दी गई एक बयान में कहा गया है कि रुद्रम की पैसिव होमिंग कैपेबिलिटीज़ की मदद से यह आसानी से हर तरह के बैंड या फ्रीक्वेंसी को क्लासीफाई कर सकता है और उनके साथ एंगेज कर सकता है। उन्होंने आगे ये भी कहा है कि रुद्रम को आगे और छः सात टेस्ट से गुजरने होंगे, जिसके बाद इन्हें इंडियन एयरफोर्स में इंडक्ट कर लिया जाएगा। रुद्रम का अगला टेस्ट इस साल के अंत तक फिर से एक बार सुखोई से किया जा सकता है। साइबर सिक्योरिटी और हाइब्रिड वॉरफेयर को नज़र में रखते हुए इंडियन आर्मी ने अपने जवानों के लिए व्हाट्सएप की तरह एक पूरी तरह स्वदेशी तौर पर बनी मैसेजिंग ऐप को लॉन्च किया है। रिसेंटली लॉन्च किए गए इस एप्लीकेशन का नाम साई रखा गया है, जिसका मतलब है सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट। और इस ऐप को डेवलप करने वाले शख्स का नाम भी साई है, जो कि इंडियन आर्मी में एक कर्नल हैं। इस मौके पे डिफेंस मिनिस्ट्री से आई एक स्टेटमेंट में कहा गया है कि Sai commercially available WhatsApp, Telegram या संवाद की ही तरह एक मैसेजिंग ऐप है, जिसमें भी end to end encryption messaging protocol का ध्यान रखा गया है। और अब इस ऐप को पूरे आर्म्ड फोर्सेस में डिप्लॉय भी किया जाएगा। आप सबको तो पता ही होगा कि चाइना और पाकिस्तान के तरफ से लगातार तरीके से हाइब्रिड वॉरफेयर को बढ़ावा दिया जा रहा है। अब इसके मद्देनज़र इंडियन आर्मी ने इस साल जुलाई में अपने आर्म्ड पर्सनल के लिए नवासी ऐप्स पर बैन लगा दिया है, जिसमें फेसबुक और इंस्टाग्राम जैसे ऐप्स भी शामिल हैं। कुछ साल पहले इंडियन नेवी ने अपने aircraft carrier I N S Vikramaditya और अंडर कंस्ट्रक्शन I N S Vikrant से ऑपरेट करने के लिए सत्तावन नेवल फाइटर जेट्स को खरीदने की इच्छा जाहिर की थी, पर उसके बाद इस पर कोई ठोस निर्णय नहीं लिया गया है। अमेरिका ने पिछले बुधवार को इंडियन नेवी के लिए फिर से एक बार F A eighteen Super Hornet jets को ऑफर किया है। ए एन आई में आई एक खबर के अनुसार भारत और अमेरिका के बीच चल रहे टू प्लस टू मीटिंग के दौरान अमेरिका ने भारत को एफ ए एटीन को गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के अंतर्गत बेचने की प्रपोजल रखा है। इंडियन नेवी में इस्तेमाल किए जा रहे मिग ट्वेंटी नाइन को दो हज़ार तीस तक रिटायर होना है और इनकी फॉरवर्ड ऑर्डर को देने के लिए इंडियन नेवी इनके परफॉर्मेंस से खुश नहीं है। ऐसे में इंडियन नेवी फिलहाल एफ ए एटीन और राफेल दोनों को ही अपने प्रेजेंट और फ्यूचर एयरक्राफ्ट के लिए एसेस कर रहा है। राफेल और एफ ए एटीन दोनों ही I N S Vikramaditya से अपने टेक ऑफ और लैंडिंग कैपेबिलिटीज़ को इंडियन नेवी के लिए शोकेस भी कर रही हैं। और खबर ये भी है कि अमेरिका एफ ए एटीन के साथ साथ अपने सी गार्डियन ड्रोन्स को खरीदने के लिए भारत पर जोर बना रहा है।
हमने आपको पिछले एक video में हाल ही में पाकिस्तानी अपोजिशन लीडर की तरफ से अभिनंदन वर्धमान की रिहाई को लेकर दी गई एक बयान के बारे में बताया था, जिसमें उन्होंने सत्ताईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को इमरान खान और पाकिस्तान के आर्मी चीफ की हालत के बारे में बताया था। तो अब इस न्यूज़ से रिलेटेड और एक बड़ी खबर रिपब्लिक से निकल के आ रही है। रिपोर्ट के अनुसार भारत के एन एस ए Ajit Doval ने सत्ताईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को अभिनंदन के कैप्चर होने के बाद I S I chief Asim Munir से सीधे एक सिक्योर लाइन पर बात की और धमकी देते हुए कहा कि अभिनंदन के कैप्चर करने मात्र से इंडिया काउंटर टेररिज्म कैंपेन को रोकने वाला नहीं है और अगर अभिनंदन को गलती से कुछ भी हो गया तो वो पाकिस्तान को नेस्तनाबूद करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। अजीत डोभाल की इस बात को बाद में पाकिस्तान के एक मिनिस्टर ने भी कंफर्म करते हुए कहा कि भारत पाकिस्तान के अंदर छह टारगेट्स पे निशाना बनाकर तैयार बैठा हुआ है। हाल ही में सोशल मीडिया में हलचल कर रही एक वीडियो में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को भारत द्वारा प्लान की गई इस मिसाइल अटैक के बारे में जिक्र करते हुए भी सुन सकते हैं। मीडिया में आई इन रिपोर्ट्स को देखकर तो लगता है कि पाकिस्तानी लीडर की बात तो हंड्रेड परसेंट सही है, जिसमें उन्होंने कहा था कि भारत की डर से पाकिस्तान गवर्नमेंट के लीडर्स और उनके आर्मी चीफ के पसीने छूट रहे थे और उनके पैर भी कांप रहे थे। तो दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आगे और भी ऐसी सटीक खबरें और उनके विश्लेषण के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।